दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं सहजन यानी कि मोरिंगा के पत्तों के फायदों के बारे में। दोस्तों, आपने सहजन का इस्तेमाल तो किया ही होगा, लेकिन इनके पत्तों के इतने जबरदस्त आयुर्वेदिक फायदे होते हैं कि ये असाध्य बीमारियों यानी कि भयंकर से भयंकर बीमारियों का इलाज कर सकता है। मैं आज आपको सहजन की पत्तियों के फायदों के बारे में बताऊंगा और साथ ही इसके प्रयोग के बारे में बताऊंगा, इसका इसका इस्तेमाल कैसे करना है इसके बारे में डिटेल में जानेंगे। तो दोस्तों, वीडियो से बने रहिए और वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखिएगा। सहजन और सहजन की पत्तियां दोस्तों इतने फायदेमंद इसलिए है क्योंकि ये पौष्टिक गुणों का खजाना होता है। सहजन की पत्तियां और सहजन में संतरे से सात गुना ज्यादा विटामिन सी पाया जाता है, गाजर से दस गुना ज्यादा विटामिन ई और दही से सत्रह गुना ज्यादा कैल्शियम पाया जाता है। साथ ही इसमें प्रोटीन, पोटेशियम और आयरन की भी भारी मात्रा होती है। तो इसलिए सहजन की पत्तियों को और सहजन को डाइट में आपको शामिल करना चाहिए। आपको कौन-कौन से फायदे मिलेंगे इसके बारे में जानते हैं। सहजन की पत्तियां और सहजन का इस्तेमाल वे लोग जरूर करें इनके शरीर में सूजन है, हाथ पैर में सूजन की समस्या हो, चेहरे पे सूजन हो या फिर पूरे शरीर में सूजन क्यों ना हो, इसे आप डाइट में शामिल करेंगे ना तो आपको सूजन में बहुत फायदा मिलेगा। इनकी पत्तियों में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट सूजन को कम करते हैं। इसके अलावा अगर गठिया की वजह से सूजन हो गया हो तो भी आप इसका इस्तेमाल करें। इसका एंटी इंफ्लेमेटरी गुण सूजन के साथ साथ दर्द को भी कम करने में हेल्पफुल होता है। अगर आपको गठिया अर्थराइटिस हो गया हो, उस वजह से दर्द करता हो, साथ में स्वेलिंग भी हो ना, तो आप इसे डाइट में शामिल करेंगे तो आपको फायदा मिलेगा। और अगर आपको बहुत ज्यादा दर्द की समस्या हो और साथ में सूजन हो तो आप क्या करें, सहजन की पत्तियों का पेस्ट बना लें और इस पेस्ट को दर्द वाली और सूजन वाली जगह पर रखें, इससे आपको फायदा दिखेगा। इसके अलावा दोस्तों ये हाई बीपी में फायदेमंद होता है। मोरिंगा हाई बीपी को कम करने में हेल्पफुल होता है। सहजन के अंदर जो मौजूद एंटीऑक्सीडेंट है वो सूजन को तो कम करते ही हैं और साथ ही ये धमनियों यानी कि नसों के अंदर जो गंदगी जमा होती है ना उसे बनने में रोकता है और साथ ही नसों की सूजन को भी कम करता है। इसके अंदर मैग्नीशियम पाया जाता है जो ब्लड वेसल्स को हेल्दी रखता है और दिल को अंदर से हेल्दी बनाने में हेल्पफुल होता है। मोरिंगा के पत्ते बायोएक्टिव कंपाउंड की तरह काम करते हैं और नियाजिमिसिन बी से भी भरपूर होते हैं। ये दिल को घातक बीमारियों से बचाने में हेल्पफुल होते हैं। तो अगर आपको दिल से संबंधित कोई रोग हो या फिर हाई बीपी की समस्या हो, लो बीपी की समस्या हो, तो आप जरूर मोरिंगा को डाइट में शामिल कीजिए। इसके अलावा ये इम्यूनिटी बूस्टर की तरह काम करता है। सहजन एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इंफ्लेमेटरी गुणों से भरपूर है जो मौसमी बीमारियों से बचाव रख। इसमें कुछ ऐसे फ्लेवोनॉइड्स और पॉलीफेनॉल्स पाए जाते हैं जो बैक्टीरिया और वायरस से लड़ने में मददगार हैं। अगर आपको साल भर मौसमी बीमारियों से बचना है तो आपको रोजाना सुबह मोरिंगा टी पीना चाहिए। अगर बार बार बीमार पड़ते हो, इम्यूनिटी बूस्ट करना चाहते हो तो मोरिंगा टी पीने की आदत डाल लीजिए। इसके अलावा थायराइड वालों के लिए वरदान है। हाइपोथायराइडिज्म और हाइपरथायराइडिज्म दोनों में मोरिंगा बहुत ही फायदेमंद है। लेकिन अगर आप थायराइड की दवा ले रहे हैं तो आप क्या करें, मोरिंगा को डाइट में शामिल करें और साथ ही अपने थायराइड के लेवल को ट्रैक करते रहें। दरअसल क्या होगा, मोरिंगा जो है थायराइड हार्मोन के प्रोडक्शन को कंट्रोल करता है और इसके कम या फिर ज्यादा होने से रोकता है।
इसके अगले फायदे की बात करें तो ये दोस्तों एनीमिया से बचाव करता है। जी हाँ, एनीमिया से बचाव में मोरिंगा बहुत ही फायदेमंद होता है। ये आयरन से भरपूर है और एनीमिया से बचाव करने में बहुत ही मददगार होता है। मोरिंगा में 90 बायोएक्टिव यौगिक होते हैं। यह protein, calcium, potassium, iron, chromium, copper, magnesium, selenium, zinc, folic acid से भरपूर होता है और इसमें उच्च स्तर के एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। यह बी विटामिन का भी एक रिच सोर्स है और ये सब मिलकर आपको अंदर से स्ट्रांग बनाते हैं। पेट खराब होने पर दोस्तों आप मोरिंगा का इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे कामकाज को बेहतर बनाने में मदद करती है। साथ ही मोरिंगा को उबालकर आप उसका सेवन कर सकते हैं। यह पेट को हेल्दी रखता है और पेट के कीड़ों को मारता है। इसका एंटी इंफ्लेमेटरी गुण पेट दर्द को ठीक करता है और इसका एंटी बैक्टीरियल गुण पेट के कीड़ों को मारता है। इस तरह पेट खराब होने पर आप जरूर मोरिंगा की चाय या फिर मैं आपको जो तरीके बताने वाला हूं आगे, उस तरीके से आप इस्तेमाल कीजिएगा। गांव में दोस्तों आज भी लोग जो है ना मोरिंगा के पत्तों से अपने घावों को भरते हैं। हाँ, आप इसे अपने घावों पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप क्या करें, अगर आपके घाव काफ़ी पुराने हो गए हैं, जख्म हो गया है या फिर कीड़े काट लिए हों, तो आप मोरिंगा के पत्तों को पीस लें, इसका लेप बना लें और घाव में लगा लें, इससे आपको बेहद फायदा मिलेगा। इसके अलावा अगले फायदे की बात की जाए तो ये स्किन और बालों के लिए भी बहुत अच्छा होता है। एंटीऑक्सीडेंट और एंटी एजिंग यौगिक से भरपूर मोरिंगा ऑक्सीडेटिव तनाव और सूजन के प्रभाव को कम करता है। यह शरीर में एजिंग के लक्षणों को, सिम्टम्स को कम करता है और झुर्रियों से बचाता है। इसके अलावा यह बालों को सफेद होने से भी बचाता है। इसके एंटीबैक्टीरियल, एंटीफंगल और एंटीवायरल गुण आपकी त्वचा और बालों को बूस्ट करते हैं। यह ब्रेकडाउन और मुहासों को प्रबंधित करते हैं और स्कैल्प इन्फेक्शन से बचाते हैं। ये जहां बालों को हेल्दी बनाकर रखते हैं, वहीं आपको डैंड्रफ यानी कि रूसी से छुटकारा दिलाने में भी मदद करते हैं। इसके लिए आपको सिर्फ मोरिंगा को डाइट में शामिल करना होगा। इसके अलावा डायबिटीज को कंट्रोल करने में बहुत ही मददगार होता है। आप डायबिटिक हैं या फिर परिवार में कोई ऐसा सदस्य हो जिनको डायबिटीज है, उनको जरूर आपको मोरिंगा को डाइट में शामिल कराना चाहिए। आप मोरिंगा के पत्तों की चाय बनाकर पी सकते हो या फिर आप इसका सूप बनाकर पी सकते हो। रेगुलर अगर आप डायबिटीज की दवाई ले रहे हैं, इंसुलिन ले रहे हैं, साथ साथ में आप अगर मोरिंगा को डाइट में शामिल कर लोगे ना तो दोस्तों, तो आपकी जो डायबिटीज लेवल है वो कंट्रोल में आ जाएगी। लेकिन अगर आप इंसुलिन भी ले रहे हैं और दवाई भी खा रहे हो ना, और साथ में मोरिंगा को डाइट में शामिल कर रहे हो, तो बीच बीच में हमेशा आप शुगर लेवल को जांच करते रहें, क्योंकि ये शुगर लेवल को बहुत ही तेजी से कम करने का काम करता है। चलिए, ये तो हो गया दोस्तों मोरिंगा के फायदे। जानते हैं इसके इस्तेमाल करने के तरीकों के बारे में। मोरिंगा यानी कि सहजन के पत्तों को क्या करें, आप ले आए घर पे, छाया में सुखा लें और इसका पाउडर बना लें और फिर इसका इस्तेमाल चाय के रूप में भी कर सकते हैं। आप सहजन की हरी पत्तियों का काढ़ा बनाकर यानी चाय बनाकर भी पी सकते हैं। आपको क्या करना होगा, एक मुट्ठी पत्तियों को दो कप पानी में डाल दें और इसे तब तक उबालें जब तक दो कप पानी एक कप ना रह जाए। उबालने के बाद छान कर इन पत्तियों को पी लें।
इसे दोस्तों जूस, सूप और करी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप मोरिंगा की एक मुट्ठी पत्तियों से इसका सूप बना सकते हैं या फिर इसका जूस बना सकते हैं और इसे सुबह सुबह खाली पेट पी सकते हैं। आप सहजन की सब्जी, सांभर या रसम बना सकते हैं और जब भी आप सहजन का इस्तेमाल करें तो साथ में सहजन की पत्तियों का इस्तेमाल करना ना भूलें। इससे आपके शरीर को पूरा फायदा मिलेगा। तो दोस्तों, यह है सहजन के बेहतरीन फायदे। आप इसका इस्तेमाल बेफिक्र होकर कीजिएगा, इसका किसी प्रकार का कोई भी नुकसान, साइड इफेक्ट नहीं होता है। धन्यवाद।